Hello friends, welcome back to my channel. देखिए आज हम लेके आए हैं पैटर्न से रिलेटेड reasoning के थ्री न्यू Questions. तो चलिए इन्हें देखते हैं और करने की कोशिश करते हैं। देखिए बहुत ही इजी है, केवल इन्हें मैंने आपको पहले ही बताया reasoning में कुछ नहीं होता है, केवल हमें लॉजिक लगाने होते हैं और क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या लॉजिक लगेगा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है eight P sixty four one twenty five two hundred sixteen Q. देखिए find the value of P and Q. देखिए हमें इसमें पी और क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, कैसे करेंगे यह देखते हैं। देखिए सबसे पहले हमें क्या है इसमें लॉजिक लगाना है कि इनके अंदर कैसे ये eight sixty four one twenty five ये कैसे आए हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे आए। देखिए एट है तो यहाँ पे एट कैसे आया, हम करते हैं two multiply two multiply two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। देखिए एट आ गया। सेकंड देखिए पी तो हमें फाइंड आउट करना है सिक्सटी फोर। अब देखिए हमें सिक्सटी फोर पता करना है कि कैसे आया। तो देखिए यहाँ पे अगर हम मान लेते हैं कि थ्री था तो यहाँ पे हम मानेंगे फोर है, four multiply four multiply four. Okay तो देखिए करते हैं फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। देखिए आ गया हमारा सिक्सटी फोर, यस। अब देखिए वन ट्वेंटी फाइव है तो देखिए कैसे हुआ, five multiply five multiply by five. देखिए फाइव फाइव जा twenty five, twenty five five जा वन ट्वेंटी फाइव। देखिए हमारा क्वेश्चन निकलता जा रहा है। I think अब आपको समझ में आ रहा है कि क्या करना है हमें। टू है इसका क्यूब है, ये थ्री का क्यूब है, ये फोर का क्यूब है, ये फाइव का है, ये सिक्स का है, तो ये सेवन का है। तो देखिए इसको और सिक्स का कर लेते हैं हमें। यहाँ पे देखिए six multiply by six multiply by six, यानी कि इन वैल्यू को थ्री थ्री बार मल्टीप्लाई किया गया है। तो देखिए सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स सिक्स जा two hundred sixteen. I think आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है। तो देखिए हमें पी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, हम पहले पी की करते हैं। तो देखिए यहाँ पे टू था तो यहाँ पे क्या आएगा थ्री, तो थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे पी बराबर में, थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बार, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो देखिए हमारा फर्स्ट ये आ गया है, पी है ट्वेंटी सेवन। अब देखिए क्यू, क्यू को कैसे फाइंड आउट करेंगे हम। तो देखिए यहाँ पे था टू, यहाँ पे है थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, तो सेवन को क्या करेंगे थ्री बार मल्टीप्लाई करेंगे। तो सेवन सेवन जा forty nine, forty nine seven जा थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री। तो देखिए हमारा आंसर है, कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, three forty three, sorry B नहीं है, हमें पहले पी के वाली फाइंड आउट करनी है, ये भी सही है, बट पी इसमें लास्ट में लिखा है और क्यू पहले लिखा है, तो हमारा ए ऑप्शन है वो करेक्ट है। ए है पहले पी ट्वेंटी सेवन, क्यू है three hundred forty three. I think आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फाइंड द मिसिंग स्क्वायर।
हमें ये क्वेश्चन दिया गया है, इसमें ये सभी स्क्वायर बने हुए हैं। हमें क्या करना है, ये फाइंड आउट करना है कि ये यहाँ पे कौन सी, इनमें से देखिए फोर ऑप्शन दिए गए हैं, वन टू थ्री फोर। ये फोर ऑप्शन से इसमें से हमें फाइंड आउट करना है कि यहाँ पे कौन से स्क्वायर बनेंगे। तो देखिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा है। देखिए देखने में कितना टिपिकल, बहुत ही ज़्यादा टफ लग रहा है, बट अगर आप इसको ज़रा सा लॉजिक लगाएंगे, थोड़ा सा सोचेंगे तो देखिए कितना आसान है। इनको टोटल करते हैं, four plus two six, six plus four ten. तो देखिए यहाँ पे आया टेन। देखिए यहाँ पे three one two three four five six हो गए, सेवन एट नाइन टेन। तो देखिए इसका भी टोटल क्या है, टेन। तो देखिए one two three four five six seven, तो देखिए ये सेवन है, यहाँ पे होने चाहिए टोटल टेन। तो सेवन में से टेन लेस करेंगे आएगा हमारा थ्री। तो देखिए यहाँ पे क्या बनेंगे, थ्री। जो थ्री की वैल्यू है, देखिए इसमें वन बने हुए हैं, इसमें टू है, इसमें थ्री और इसमें फोर है। तो देखिए सी ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट है, यहाँ पे बनेंगे थ्री। ओके, I think आपको क्लियर हो गया है। बहुत ही आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या है, find the next two number in the pattern. देखिए ये पैटर्न के मैंने बोला था अभी आपको, ये पैटर्न से रिलेटेड है क्वेश्चंस। तो देखिए इसमें है एट टेन फोर्टीन ट्वेंटी। देखिए इसमें क्या लॉजिक लगाएंगे, एट में से टेन में से टू, एट को लेस किया आया टू, इसमें से फोर्टीन में से टेन को लेस किया फोर, फोर में ट्वेंटी में से फोर्टीन को लेस किया आया सिक्स। अब देखिए टू फोर सिक्स, यानी कि टू प्लस क्या हो रहा है, टू क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे होगा ऐड एट, यहाँ पे आएगा टेन, यानी कि टू टू ऐड होता जा रहा है। तो ट्वेंटी में एट ऐड करेंगे आएगा यहाँ पे ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में टेन ऐड करेंगे यहाँ पे आएगा थर्टी एट। I think देखिए हमारा कौन सा ऑप्शन है जो करेक्ट है, ट्वेंटी एट एंड थर्टी, हमारा एट थर्टी एट है। देखिए हमारा है twenty eight and thirty eight, C option है वो करेक्ट है। देखिए आप, I think आपको ये सारे Questions हैं बहुत अच्छे से समझ में आए हैं। अगर आप ऐसे ही और प्रैक्टिस मेरे साथ करना चाहते हैं, reasoning और math से रिलेटेड Questions अगर आपको चाहिए है, करना चाहते हैं आप, तो प्लीज़ चैनल को ज़रा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक शेयर कमेंट नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.